मसूर की सोइंग अगले महीने मध्य प्रदेश के बीनागंज, मुंगावली, गंजबासौदा, सागर, भोपाल लाइन में शुरू हो जाएगी। इधर राजस्थान के प्रतापगढ़ लाइन में भी मसूर की सोइंग होनी है। इस वजह से मसूर में बीज वालों की लेवाली जोर पकड़ने लगी है, जिससे बाजारों में मसूर के घटते दामों में रुकावट आ चुकी है। वहीं कनाडा में से आ रही मसूर की क्वालिटी बेहद कमजोर है। इन परिस्थितियों को देखते हुए मसूर की कीमतों में तेजी की उम्मीद जताई जा रही है। दरअसल मसूर का स्टॉक ज्यादा नहीं है और इसके अलावा निकच में कोई नई फसल आने वाली भी नहीं। इसे ध्यान में रखते हुए आने वाले दिनों में मसूर पैंसठ सौ रुपये तक पहुँच जाए तो कोई आश्चर्य नहीं होगा। दूसरी ओर उपभोक्ता मंत्रालय के लिए पीएसएफ बफर स्टॉक के लिए दस हजार टन इंपोर्टेड तुअर, तुअर की खरीदी करेगा। इसके चलते तुअर के दामों में भी लंबी मंदी नजर नहीं आ रही। वहीं मसूर में नमकीन निर्माताओं की भी मांग जोर पकड़ने लगी है, जबकि बाजार में देसी मसूर की भारी किल्लत है, जिससे कीमतों में एक तरफा तेजी का वातावरण बना हुआ है। वहीं हफ्ते के शुरुआत में मसूर बढ़कर बासठ सौ रुपये प्रति क्विंटल तक पहुँच गई है। हालाँकि कुछ व्यापारियों का मानना है कि मसूर में लंबी तेजी की उम्मीद कम है। दरअसल अंतर्राष्ट्रीय बाजार में उत्पादन बेहतर और भाव में कमजोरी के कारण लगभग सभी लेवाल रुके हुए हैं। कनाडा में उनतीस लाख टन तो ऑस्ट्रेलिया में नौ लाख चौबीस हजार टन मसूर का उत्पादन होने का अनुमान है। ऑस्ट्रेलिया काफी सस्ते में नई फसल का ऑफर दे भी रहा है। ऑस्ट्रेलिया से नया मसूर का सस्ता भाव देखकर अभी आयातक और घरेलू कारोबारी रुके हुए हैं। कनाडा और ऑस्ट्रेलिया की नई फसल में जनवरी शिपमेंट में खरीदारी नहीं आई रही आ रही है, क्योंकि फरवरी में घरेलू फसल आनी शुरू हो जाएगी। कनाडा और ऑस्ट्रेलिया से आने वाले समय में बिकवाली बढ़ने की उम्मीद की जा रही है, क्योंकि इस वर्ष उनके पास बेहतरीन उत्पादन रह सकता है। Bureau report, market times TV.